Welcome back to Malviya CAD solution. यहाँ पर देखिए हमने एक ब्रास नट क्रिएट की है, ये हमारा फोर्थ पार्ट है गैस रेगुलेटर का। तो इसमें देखिए कुछ बेसिक फीचर्स हमने यूज़ किए हैं और इसका टू डी ड्राइंग आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और इसके प्रीवियस पार्ट के जो ट्यूटोरियल है उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां जाकर उसे देख सकते हैं। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए हम इस पार्ट को क्रिएट करना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए हम सबसे पहले राइट प्लेन सिलेक्ट करेंगे, फिर यहाँ पर स्केच। तो हमें स्केच में यहाँ पर हेक्सागोन ड्रॉ करना है। देखिए इस तरह से ओरिजिन पॉइंट से हम वर्टिकली यहाँ पर इस तरह से ड्रॉ करेंगे, फिर यहाँ पर इस लाइन को वर्टिकल करना है। अब इस हेक्सागोन की साइज हमें अप्लाई करनी है 16 mm, फिर ओके करना है। फिर यहाँ पर एक सर्कल ड्रॉ करेंगे और इसकी साइज रहेगी 12.8 mm, फिर ओके करेंगे। फीचर में जाएंगे और एक्सट्रूड बॉस अप्लाई करेंगे। अब ब्लाइंड कंडीशन हमें यहाँ पर 6 mm इसकी हाइट अप्लाई करनी है, बट यहाँ पर मिड प्लेन सिलेक्ट करेंगे और फिर ओके करेंगे। अब यहाँ पर इस फेस को सिलेक्ट करना है, स्केच, फिर आपको एक सर्कल ड्रॉ करना है, इस लाइन के साथ टेंजेंट कर देना है आपको। सिलेक्ट करेंगे और इस लाइन को सिलेक्ट करेंगे, फिर इसका रिलेशन टेंजेंट कर देना है। अब सिंपली आपको फीचर में जाना है, फिर यहाँ पर एक्सट्रूड कट अप्लाई करना है। एक्सट्रूड कट में यहाँ पर ब्लाइंड कंडीशन और यहाँ पर फ्लिप साइड करना है और इसका टेपर एंगल रहेगा 45 डिग्री और इसकी साइज हम इंक्रीज कर देंगे, फिर ओके कर देंगे। तो इस तरह से देखिए यहाँ पर चैम्फर अप्लाई हो गई है। मिरर में जाना है, फिर यहाँ पर राइट प्लेन सिलेक्ट करेंगे और फीचर हमारा कट एक्सट्रूड, फिर ओके करेंगे। देखिए इस तरह से दोनों साइड में यहाँ पर चैम्फर अप्लाई हो जाएगी। अब यहाँ पर बैक साइड, तो चलिए सबसे पहले बैक साइड में स्केच क्रिएट करने से पहले हम यहाँ पर इसके थ्रेड अप्लाई कर देते हैं। यहाँ पर एक चैम्फर अप्लाई कर देते हैं। चैम्फर हम 1 mm, फिर यहाँ पर इस फेस को सिलेक्ट करेंगे, इसकी हाफ कर देते हैं 10.5 और फिर ओके करना है।
अब यहाँ पर इसका अपीयरेंस अप्लाई कर देते हैं। मटेरियल ब्रास नट है ये, तो हम ब्रास अप्लाई करेंगे, पॉलिश ब्रास। मेटल में जाना है, मेटल में जाने के बाद ब्रास को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर पॉलिश ब्रास अप्लाई, अप्लाई करेंगे। अब सिंपली आपको यहाँ पर होल विजार्ड के ड्रॉप डाउन में जाना है, फिर थ्रेड अप्लाई करने हैं। तो हम थ्रेड वाला फीचर यहाँ पे एक्टिवेट करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर इसका लोकेशन, तो लोकेशन में हमें इस सर्कल को सिलेक्ट करना है। फिर यहाँ पर देखिए ब्लाइंड कंडीशन, तो ब्लाइंड में यहाँ पर अप टू सिलेक्शन करना है। अप टू सिलेक्शन में इस फेस को सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर मैट्रिक टैप, यहाँ पर आपको होल के अंदर थ्रेड है इसलिए मैट्रिक टैप सिलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पर टेन बाय वन एम एम इसकी पिच रहेगी, ten by one M M. Cut thread, यहाँ पर देखिए राइट हैंड साइड यहाँ पे थ्रेड रहेंगे। फिर आपको क्या करना है, अप साइड में यहाँ पे ऑफसेट करना है बैक साइड में, देखिए इस तरह से, और फिर ओके कर देना है। तो देखिए थ्रेड यहाँ पर अप्लाई हो गया है। बैक साइड वाली फेस को सिलेक्ट करना है, फिर यहाँ पर स्केच ड्रॉ करेंगे। यहाँ पर एक सर्कल ड्रॉ करना है, इसके साथ टेंजेंट कर देना है। फिर एक और यहाँ पर सर्कल ड्रॉ करेंगे, यहाँ पर इसकी साइज रहेगी 6.8 एम एम, फिर ओके करना है। अब सिंपली फीचर में जाएंगे, एक्सट्रूड बॉस अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर हम इसकी साइज रखेंगे टू एम एम और फिर ओके करना है। यहाँ पर चैम्फर अप्लाई करेंगे 0.2, अंदर वाली फेस को सिलेक्ट करना है और ओके करना है। फिर से यहाँ पर चैम्फर अप्लाई करेंगे 0.5 एम एम, फिर यहाँ पर इस वाली फेस को सिलेक्ट करना है और फिर ओके करना है। तो देखिए इस तरह से हमारा ये पार्ट भी क्रिएट हो गया है। ये फोर्थ पार्ट है। ये आगे हम असेंबली में किस तरह से फिट करेंगे इसके लिए आप हमारे चैनल पर बने रहिए। तो चलिए हम सेव कर देते हैं इसे भी। तो यहाँ पर देखिए थ्री पार्ट हमने ऑलरेडी क्रिएट कर चुके हैं। तो यहाँ पर ये Part4 है, इसे Part4 के नाम से सेव करेंगे। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इसी तरह के नेक्स्ट पार्ट के लिए और इस तरह के प्रोजेक्ट के लिए हमें आप हमारे चैनल पर बने रहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।